सो हे गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भाई हमारी इंडियन मार्केट को लेकर। हमारी इंडियन stock market में आप लोग देखोगे आज फिर से अचानक से बिग फॉल बनते हुए नजर आए हैं। निफ्टी की बात करें तो 149 पॉइंट्स के जो हमें वो डाउन दिखाई दे रही है। वहीं सेंसेक्स की बात करें तो 480 पॉइंट्स से हमें ये भी डाउन आते हुए नजर आए और अचानक से ये फॉल बना है, ठीक है। और अगर बात करें ग्लोबल मार्केट की, यूएस मार्केट आप लोग देखोगे बिल्कुल पॉजिटिव क्लोजिंग लेते नजर आई है। आप लोग देखो नैस्डैक करीब वन परसेंट के करीब उछल कर क्लोजिंग लिया है। वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें डाउ जोन्स की तो ये भी आप लोग देखो 204 पॉइंट से हमें इंक्रीज होकर क्लोजिंग लेते नजर आई। तो काफ़ी शानदार पॉजिटिव संकेत थे, बट हमारी मार्केट के अंदर फिर भी आज अचानक से क्रैश हुआ है। बहुत सारे निवेशकों के कमेंट आ रहे हैं कि आखिरकार क्या करे क्या नहीं। देखो भाई, नुकसान सभी को होता है, ठीक है, नुकसान सभी को होता है, उस नुकसान को झेलने की हिम्मत रखा करो ना। आपको पहले भी कई बार मैंने बोला है, देखो भाई किसी के कहने पर शेयर मत खरीदा करो, चाहे मैं हो चाहे कोई और हो। आपको खुद की रिसर्च और एनालिसिस करना चाहिए। मार्केट है भाई, किसी के बाप का नहीं है, ठीक है, सीधी सी बात यही है, किसी के बाप का नहीं है मार्केट, चाहे कोई कितना बड़ा निवेशक हो, चाहे कोई कितना बड़ा प्रोडक्शन हो, ठीक है, जिसने भी कितनी बड़ी प्रोडक्शन की हो, वहाँ पर मार खाता अभी मार्केट है, मंदी तेजी बनती रहती है मार्केट के अंदर। और अभी का टाइम जो मार्केट में तेजी और मंदी बनी हुई है वो क्यों बनी हुई है, ये जानने की कोशिश किया करो ना कि आखिरकार इसके पीछे का रीजन क्या है, क्या मार्केट में फिर से रिकवरी बनेगा या फिर नहीं। तो ये सारी चीज़ों के ऊपर फोकस करो, न कि इनके ऊपर कि आपके कहने पर मैंने इसको खरीद लिया। मैंने तो कभी बोला ही नहीं कि आप स्टॉक को खरीदो या स्टॉक को बेचो। तो ये देखो भाई, थोड़ा सा अपना माइंड क्लियर किया करो। हाँ, नुकसान हो रहा है, सभी को हो रहा है, मुझे भी हो रहा है, अकेले आप ही नहीं हो जिनको नुकसान हो रहा है, नुकसान सभी को हो रहा है। आज के टाइम मार्केट में आप लोग देखोगे जिसने भी पैसा लगाया है उन्हें नुकसान है, ठीक है, चाहे वो कितना ही बड़ा शेयर क्यों ना हो, चाहे कितना ही छोटा शेयर क्यों ना हो, सभी में भर भर कर कुटाई हो रही है। और आज फिर से आप लोग देखोगे भी ग्लोबल मार्केट से पॉजिटिव संकेत थे, लेकिन फिर भी हमारी इंडियन market crash हुई है। तो ये एक देखो भाई अचंभे वाली बात है, लेकिन जानेंगे आज के पीछे का रीजन क्या रहा है। और उसके साथ साथ आप लोग देखोगे भी जो फ्यूचर है, ठीक है, डाउ फ्यूचर्स नेगेटिव, और जो नैस्डैक फ्यूचर है ये भी आपको करीब वन परसेंट के करीब डाउन में दिखाई दे रहा है। तो इनका भी एक बहुत बड़ा इफेक्ट मार्केट के ऊपर हमें देखने को, क्रूड ऑयल है, क्रूड ऑयल हमें जो ना अभी डाउन देखने को मिल रहा है। और दूसरी तरफ आप लोग देखोगे गोल्ड है, गोल्ड भी डाउन देखने को मिल, गोल्ड फ्यूचर जो है वो भी डाउन देखने को मिल रहा है। यूरोपियन मार्केट है, यूरोपियन मार्केट भी आप लोग देखोगे भी नेगेटिव वे में चल रही है, देख सकते हो, ये भी नेगेटिव हमें दिखाई दे रही है। तो मार्केट एक तरफा नहीं चलता, ये आपको पता भी मार्केट आज पांचवें दिन लगातार टूट रहा है, ठीक है। तो चलिए एक बार जानते हैं भी आखिरकार इसके पीछे का रीजन क्या रहा है। तो यहाँ पर आप लोग देखो भारतीय शेयर बाजार आज क्यों गिरा है, तो आपने देखा होगा पीछे भी इसके बहुत बड़े बड़े रीजन सामने आए थे, ठीक है। सात अक्टूबर को भी आपने देखा होगा मार्केट में बिग फॉल बनते, सॉरी सात अक्टूबर को जो इसराइल और हमास का युद्ध हुआ था उसके भी कारण मार्केट पे बहुत बुरा असर हमें देखने को मिला था और सबसे बड़ा कारण भी यही बताया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखोगे इसराइल और हमास का जो युद्ध है उसके चलते बाजार पर बहुत असर हमें देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर आपने देखा होगा अभी इजराइल के साथ हमारे जो व्यापारिक संबंध है बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और वो व्यापारिक संबंध के ऊपर सीधा असर अगर आ रहा है तो वो युद्ध के कारण आ रहा है और वही एक रीजन रहा है जिसके चलते मार्केट में करेक्शन बना हुआ है। दूसरा आप लोग देखोगे भी मजबूत अमेरिकी डॉलर, जो अमेरिकी डॉलर है उसका मजबूत होना ये भी एक बहुत बड़ा कारण रहा है इस गिरावट का, ठीक है। अमेरिकी डॉलर का मजबूत होना बहुत बड़ा कारण रहा है इस गिरावट का। उसके चलते यहाँ पर आप लोग देखोगे महंगाई की चिंता, जी हाँ महंगाई की चिंता, जो इन्फ्लेशन है उसका जो कंसर्न्स है उसके चलते आप लोग देखोगे ये फॉल बन रहा है, ठीक है। ए विना जो अविनाश गोरख गोरक्षकर ने आगे कहा कि इजराइल हमास युद्ध के फै, जो है फैलने के दौरान कच्चे तेल की कीमतें लगातार बढ़ रही है, जिसमें सरकारी खजाने पर दबाव पड़ने की उम्मीद है, क्योंकि यह अपनी तेल मांग का 85% से अधिक जो आयात है वो करता है। इसलिए लंबे समय तक इजराइल फिलिस्तीनी संघर्ष के बाद जो मुद्रास्फीति में वृद्धि एक प्रमुख चिंता का विषय है, ठीक है, जिसे आप लोग जो बाजार दे, देख रहा है। इसके चलते यहाँ पर आप लोग एफ आई की जो है बिकवाली, एफ आई की जो बिकवाली है उसका भी असर हमें देखने को मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखोगे 2023 की दूसरी तिमाही के नतीजे उम्मीद से कम रहे, ठीक है, उम्मीद से कम रहे हैं, तो ये भी एक बड़ा रीजन रहा है। तो इन सब कारणों के चलते आप लोग देखोगे मार्केट में करेक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को सीधी सिंपल एक ही बात है, जिन्हें नुकसान हो रहा ना भाई, यहाँ पर बेचने का टाइम बिल्कुल भी नहीं है। अगर नुकसान में बेचकर निकलोगे तो यहाँ पर लॉस के सिवाय कुछ नहीं मिलने वाला। थोड़ा पेशेंस रखोगे तो आई थिंक सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। और अगर आपको नीचे के भाव में स्टॉक खरीदने का या एवरेज करने का मौका मिले तो भी बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो किसी भी स्टॉक में अगर पैसा लगा रहे हो या फिर खरीद रहे हो, बेच रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, एक बार खुद की रिसर्च और एनालिसिस जरूर करनी चाहिए। तो मार्केट में करेक्शन बहुत बड़ी आ चुकी है। तो चलिए एक बार इसका सपोर्ट वगैरह और देख लेते हुए निफ्टी के।
तो यहाँ पर आप लोग देखो अभी के टाइम जो ना अभी मार्केट में एक बिग करेक्शन हमें दिखाई दे रहा है। सपोर्ट की बात करें तो नीचे में जो सपोर्ट है वो अठारह नौ सौ के आसपास का सपोर्ट है भाई, ठीक है। ये सपोर्ट अगर यहाँ पर बरकरार रहता है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज स्टॉक ये सपोर्ट यहाँ पर हमें लेते हुए नजर आ सकता है। अभी मार्केट में करेक्शन आ चुकी है, एक बिग फॉलिंग यहाँ से आप लोग देखोगे मार्केट में बना है। आज फिर से मार्केट में एक बड़ी करेक्शन, इसी के चलते यहाँ पर आप लोग देखोगे अगर ये मार्केट हमें उन्नीस दो सौ तीस से ऊपर में क्लोजिंग लेते नजर आई काफ़ी अच्छी बात है। अगर नीचे में रहता है तो अठारह नौ सौ का सपोर्ट और ऊपर में रेजिस्टेंस क्या है, अ, उन्नीस हज़ार दो सौ तीस का। तो ये इसके सपोर्ट रेजिस्टेंस है, इनके ऊपर आई थिंक आपको फोकस करना चाहिए। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। And thank you for watching the video.